हेलो बच्चों बच्चों हम लोग डिस्कस कर रहे हैं ASSIGNMENT DAY 19 के क्वेश्चन के सॉल्यूशन। ये सभी क्वेश्चन हमारा प्रीवियस ईयर JEE MAINS के हैं और एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव के मैक्सिमा और मिनिमा का है, ठीक है। तो जैसे देख रहे हो ये आपका पहला क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन जो हमारा 2019 में पूछा हुआ है JEE MAINS में, क्वेश्चन है बच्चों, क्वेश्चन ये कह रहा है कि the maximum value of a function f of x, यहाँ पर एक फंक्शन दिया हुआ है और ये function on the set S हमारा एक सेट दिया है, x belong to R, x square plus thirty less than equal to eleven x is, मतलब हमें इस इंटरवल में, ठीक है ना, इस फंक्शन का मैक्सिमम वैल्यू निकालना है। तो पहले तो हमें ये इंटरवल बताना पड़ेगा कि ये जो सेट एस है ये क्या है, उसी इंटरवल के बीच में हमें मैक्सिमम वैल्यू निकालना है। तो चलिए करते हैं। तो हमारा पहले देख लो एस जो इंटरवल दिया इसको तोड़ते हैं। ये हमारा दिया x square plus thirty less than equal to eleven x, मतलब इसको आप तोड़ोगे, इसको सिंप्लीफाई करना है तो एक्स स्क्वायर यहाँ पे लिख दे x square plus thirty less than equal to eleven x कितना हो जाएगा, x square minus eleven x plus thirty less than equal to zero. अब इसको फैक्टर करोगे तो कितना आ जाएगा, x square minus five x और minus six x plus thirty less than zero. ये कॉमन लो तो ये माइनस सिक्स कॉमन लो लेस देन जीरो, ठीक है। तो यहाँ से आ गया एक्स माइनस फाइव और x minus six less than zero. अब x minus five into x minus six less than zero है तो क्या इंटरवल बनेगा, कौन से इंटरवल, तो देखो इस तरह से साइन कन्वेंशन का यूज करो। कभी भी इस तरह से आपको निकालना हो किस इंटरवल में पॉजिटिव निगेटिव किस मतलब ये पूरा वैल्यू हमारा जीरो से छोटा हो या जीरो के बराबर हो, तो एक्स की क्या वैल्यू होगी, तो साइन रूल का यूज करते हैं। तो ऐसा करो एक्स माइनस फाइव को जीरो कर दो और एक्स माइनस सिक्स को जीरो कर दिए, तो एक्स बराबर हमें फाइव मिला और एक्स बराबर सिक्स मिला, दो पॉइंट मिला जहाँ पर वैल्यू जीरो हो रहा है, ठीक है। और जीरो हमारा ना पॉजिटिव होता है ना निगेटिव होता है, इसलिए हम जीरो कर दिए कि किस किस एक्स के वैल्यू पर जीरो मिल रहा है, तो फाइव पर और सिक्स पर। अब ऐसे हम एक नंबर लाइन लेंगे, साइन रूल भी हो गया, माइनस इन्फिनिटी या प्लस इन्फिनिटी। अब माइनस इन्फिनिटी प्लस इन्फिनिटी को ये दो भाग में, तीन भाग में बांट दिया। देखो एक इंटरवल, दो इंटरवल, तीन इंटरवल। अब किस इंटरवल में ये वैल्यू हमारा लेस देन ज़ीरो है, चेक कर लेते हैं। तो चलो यहाँ से हम इस इंटरवल में x की वैल्यू क्या होगी, ज़ीरो होगी। चेक करो तो क्या आ रहा है, तो ज़ीरो रखेंगे यहाँ पर, तो ज़ीरो ज़ीरो तो कितना आ जाएगा, माइनस फाइव और माइनस सिक्स, माइनस कितना हो गया, माइनस माइनस प्लस, मतलब प्लस थर्टी, तो थर्टी तो पॉजिटिव है, ठीक है। तो अब यहाँ पर लिख लेंगे हम क्या कि इस इंटरवल में ये पॉजिटिव है, तो ये क्या हो जाएगा, निगेटिव, और ये क्या हो जाएगा फिर पॉजिटिव। तो ये क्या दिया है, ये बोल रहा है कि लेस देन ज़ीरो है, इसका मतलब निगेटिव है, और इक्वल टू ज़ीरो है मतलब फाइव और सिक्स के भी बराबर है। तो लेस देन ज़ीरो के लिए हमारा x कहाँ से कहाँ तक हो गया, फाइव से लेके सिक्स तक। अब देखो मतलब कि इसका क्या आ जाएगा आंसर, x की वैल्यू हो जाएगी हमारा फाइव से लेके सिक्स तक। ये हो गया, आ गया। मतलब क्या हुआ कि हमारा मैक्सिमम वैल्यू निकालना है, जो मैक्सिमम वैल्यू है वो निकालना है, ठीक है। Three x cube minus eight x square plus twenty seven x minus forty किस इंटरवल में, इस इंटरवल में देखना है, इसी इंटरवल में देखना है। चलिए क्या करेंगे, इसको हम डिफ्रेंशिएट कर दिए तो ये हो जाएगा nine x square minus thirty six x plus twenty seven. Nine common लिए तो x square minus four x plus three आ गया। इसको फैक्टर कर दो, इसको तोड़ोगे तो कितना आ जाएगा, हम डायरेक्ट लिख देते हैं x square minus four x plus three को तोड़ोगे तो कितना आएगा, तो एक्स माइनस थ्री और एक्स माइनस वन आएगा। ओके, अब इसको जीरो के बराबर करते हैं, पुट करेंगे एफ डैश एक्स को जीरो के बराबर, तो नाइन एक्स माइनस थ्री और x minus one equal to zero. तो यहाँ से एक्स की वैल्यू वन आया और थ्री आया। अब एक्स वन और थ्री इस इंटरवल में तो बिलोंग कर ही नहीं रहा है, हमें तो इस इंटरवल में चाहिए था, क्योंकि क्वेश्चन तो आपका यही बोल रहा है, क्वेश्चन तो यही बोल रहा है ना। देखो क्वेश्चन बोल रहा है कि ये फंक्शन का मैक्सिमम वैल्यू इसमें चाहिए, इसको हमने तोड़ा तो हमें क्या मिला, ये इंटरवल, तो इसी इंटरवल में चाहिए। तो x की वैल्यू कोई नहीं होगा, ना वन होगा ना, तो यहाँ से हम x की वैल्यू ना वन लेंगे और ना थ्री, because हमारा x किस में बिलोंग कर रहा है, फाइव से लेके सिक्स तक। तो क्या हो जाएगा, इसका मतलब कि x की वैल्यू होगी फाइव और सिक्स, यही हमें मिलेगा पॉइंट। अब इस पर चेक कर लेते हैं कि किस पर हमारा वैल्यू मैक्सिमम है और किस पर मिनिमम है। चलिए एफ ऑफ एक्स क्या दिया हुआ है जी, Three x cube minus eighteen x square plus twenty four x minus forty. अब एक्स इक्वल टू फाइव पर चेक करेंगे, एक्स इक्वल टू सिक्स पर चेक करेंगे। ओके, तो देखो अब हम एफ ऑफ फाइव निकालो, कितना हो जाएगा थ्री फाइव का क्यूब, यहाँ पे ऐसे लिख देते हैं थ्री फाइव का क्यूब माइनस एट्टीन फाइव का square plus twenty seven into five minus forty. ये देखो कितना करोगे, एक सौ पच्चीस हो जाएगा फाइव का क्यूब, एक सौ पच्चीस आई इंटू थ्री, ठीक, एक सौ पच्चीस इंटू थ्री कितना हो जाएगा थ्री फिफ्टी सेवन माइनस, ये देखो ये हमारा होगा ट्वेंटी फाइव और इंटू एटीन, तो ये हो जाएगा चार सौ साठ और ये हो जाएगा कितना ट्वेंटी सेवन, हमारा कितना हो जाएगा ट्वेंटी सेवन आई इंटू फाइव कितना हो जाएगा ये, तो एक सौ पैंतीस और माइनस फोर्टी। तो इसको करते हैं, प्लस वाले को ऐड कर लो, ठीक है, तो ये हो जाएगा कितना, तो ये हम्म, इसको इसको ऐड करेंगे तो पाँच सौ दस, कितना आएगा ये पाँच सौ दस अब माइनस चार सौ नब्बे, ठीक है, तो पाँच सौ दस माइनस चार सौ नब्बे कितना आ जाएगा ये, तो नौ दो ग्यारह बीस। और एफ सिक्स पर देखते हैं तो ये कितना हो जाएगा थ्री सिक्स के power cube eighteen six x square plus twenty seven into six अब माइनस फोर्टी। ओके, अब हम देखते हैं कि ये वैल्यू कितना आ रहा है, तो देखो ये कितना है सिक्स क्यू इंटू थ्री, ये हो जाएगा दो सौ सोलह और ये थ्री हो जाएगा तो सिक्स फोर एट, और ये कितना हो जाएगा छत्तीस और एटीन को मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स फोर एट आएगा, और ये one sixty two minus forty. अब इसको सॉल्व करोगे तो सॉल्व करने पर हमारा आ जा रहा है, देखो ये तो ऐसे ही कैंसिल हो जाएगा, ये और ये तो ऐसे ही कैंसिल हो गया, तो ये सॉल्व करोगे तो कितना आ जाएगा एक सौ बाईस। तो मैक्सिमम वैल्यू क्या मिला, मैक्सिमम वैल्यू एक सौ बाईस मिला, ठीक है। हमारा मैक्सिमम वैल्यू मैक्सिमम कितना हुआ एक सौ बाईस at x equal to six पर, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो जाएगा one twenty two, option number A. Okay, next question करते हैं।
ये देखो आपका सेकंड क्वेश्चन। क्वेश्चन ये बोल रहा है, क्वेश्चन बोल रहा है क्या कि F S one and S two are respectively the set of a local minima and local maxima point of function. ये एक आपका फंक्शन दिया हुआ है और एस वन हमारा सेट है लोकल मिनिमा पॉइंट का, लोकल मिनिमम पॉइंट का। एस टू जो है हमारा लोकल मैक्सिमम पॉइंट का सेट है और ये फंक्शन दिया है, तो एस वन और एस टू बताना है। मतलब हमें पॉइंट निकालना है लोकल मिनिमम पॉइंट और लोकल मैक्सिमम पॉइंट। चलिए आपका दिया है एफ ऑफ एक्स दिया हुआ है nine x to power four plus twelve x cube minus thirty six x square plus twenty five. ये एन सी आर टी का क्वेश्चन है, एन सी आर टी में दिया हुआ है ये, ये एन सी आर टी में एग्जाम्पल में क्वेश्चन दिया हुआ है सिक्स पॉइंट थ्री का। चलिए देखो एफ डैश एक्स निकाल लो, कितना हो जाएगा thirty six x cube plus thirty six x square minus कितना हो जाएगा ये सेवेंटी टू एक्स, ये हो जाएगा जीरो। थर्टी सिक्स कॉमन लिए, थर्टी सिक्स नहीं थर्टी सिक्स एक्स कॉमन ले लो, तो ये हो गया एक्स स्क्वायर प्लस एक्स अब माइनस टू आ गया। इसको तोड़ोगे, इसको फैक्टर करोगे तो कितना आएगा, ये देखो एक्स स्क्वायर और अब plus two x minus x minus two ऐसे। तो अब यहाँ से एक्स कॉमन ले लोगे, यहाँ से माइनस वन कॉमन लोगे तो फैक्टर कर दोगे यहाँ से, तो ये वैल्यू हमारा कितना आ जाएगा, तो एक्स माइनस वन और एक्स प्लस टू आ जाएगा। सिंपल है। अब हम करेंगे, पुट करेंगे क्या, इसको जीरो कर देंगे इस डेरिवेटिव को, मतलब हम x का वो वैल्यू पता करना चाह रहे हैं जिस पर हमारा ये डेरिवेटिव मतलब डिफ्रेंसिएशन जीरो है, और जहाँ जीरो होगा वहीं पर हमें लोकल मैक्सिमम पॉइंट और लोकल मिनिमम पॉइंट मिलेगा, क्योंकि वहीं से या टर्न करेगा ना। तो चलते हैं, तो ये x minus one और ये x plus two equal to zero कर दिए, तो x बराबर जीरो हो गया, x minus one बराबर जीरो, x plus two बराबर जीरो। तो यहाँ से x बराबर वन मिला, x बराबर माइनस टू, तो कितने पॉइंट मिल गए, तो जीरो वन और माइनस टू। चलिए अब साइन रूल का यूज कर लेते हैं, माइनस इन्फिनिटी प्लस इन्फिनिटी, ये माइनस टू है, यहाँ पर जीरो है और यहाँ पर वन। किसी भी इंटरवल में, मतलब ये चार इंटरवल बट गया, ठीक है, चार इंटरवल बट गया जिसमें दिखाई दे रहा है क्या कि माइनस टू पर ये डिफ्रेंसिएशन जीरो है, जीरो पर डिफ्रेंसिएशन जीरो है और वन पर डिफ्रेंसिएशन जीरो है। मतलब माइनस टू, जीरो और वन पर ही हमें या तो लोकल मिनिमम पॉइंट मिलेगा या तो लोकल मैक्सिमम पॉइंट मिलेगा। Okay, this is the critical point या टर्निंग पॉइंट बोलते हैं।
तो चलिए चेक करते हैं कैसे। तो साइन रूल का यूज करते हैं, एफ डैश एक्स पता कर लेते हैं कि किस इंटरवल में पॉजिटिव है, किस इंटरवल में निगेटिव है। तो साइन रूल का यूज कर लेते हैं, किसी भी इंटरवल में ले लेते हैं। चलो इस इंटरवल में हम x बराबर टू ले लिए, तो x बराबर टू आप इसमें रखो, एफ डैश एक्स में देखना है तो एफ डैश एक्स तो यही है हमारा, एफ डैश एक्स तो हमारा यही है, ठीक है, एफ डैश एक्स तो हमारा यही है। अगर हम इसमें हम टू रखते हैं तो देखो यहाँ भी, देखो ध्यान से, यहाँ भी टू रखोगे, यहाँ भी टू रखोगे, यहाँ भी टू रखोगे, तो एक्स इक्वल टू टू पर ये पूरा वैल्यू क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा, निगेटिव नहीं आएगा। ले देख लो एक बार, रख देते हैं। ये थर्टी सिक्स इंटू टू और टू माइनस वन और टू प्लस टू, तो ये वैल्यू वन हो गया, ये वैल्यू फोर हो गया, ये हो गया सेवेंटी टू, तो वैल्यू तो पॉजिटिव आ रहा है। ओके, इसका मतलब हो गया कि इस ये इंटरवल में पॉजिटिव, तो ये क्या हो जाएगा, निगेटिव, फिर ये पॉजिटिव और फिर ये क्या हो गया, निगेटिव। अब क्या पता चला कि माइनस इन्फिनिटी से माइनस टू में हमारा एफ डैश डिक्रीज कर रहा है और फिर ये यहाँ पर इंक्रीज कर रहा है, तो इंक्रीजिंग सॉरी डिक्रीजिंग से इंक्रीजिंग, फिर इंक्रीजिंग से डिक्रीजिंग, ठीक है ना, इंक्रीज कर रहा है फिर डिक्रीज कर रहा है, इंक्रीज कर रहा है, डिक्रीज कर रहा है। तो आप बताओ, मान लो कि ये डिक्रीज कर रहा है और फिर ये इंक्रीज करने लगे, तो अगर निगेटिव से पॉजिटिव जा रहा है, मतलब डिक्रीजिंग से इंक्रीजिंग जा रहा है, तो हमारा जो क्रिटिकल पॉइंट मिलेगा वहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा, लोकल मिनिमा। और पॉजिटिव से निगेटिव जाएगा, देखो ये पॉजिटिव हो गया तो ये निगेटिव हो गया, मतलब कि इंक्रीजिंग से डिक्रीजिंग जाएगा अगर डेरिवेटिव, तो हमें क्या मिलेगा, लोकल MAXIMA. ओके, तो इसका मतलब क्या हो गया, यहाँ पर हमें क्या, यहाँ पर हमें क्या मिला, ये मिला लोकल मिनिमा, मिनिमा पॉइंट। यहाँ पर हो गया हमारा लोकल MAXIMA पॉइंट, यहाँ पर फिर लोकल मिनिमा पॉइंट। ओके, मतलब माइनस टू और वन पर हमें लोकल मिनिमा मिल रहा है, तो हो गया हमारा, तो क्या, तो at x equal to minus two और x equal to one are local minimum point. ठीक है, and x equal to zero is local maximum point. चलिए अब मिल गया। अब एस वन सेट क्या है जी, तो लोकल मिनिमम पॉइंट का, और एस टू जो है लोकल मैक्सिमम पॉइंट का। तो यहाँ से हम एस वन क्या हो गया हमारा, तो माइनस टू और वन, और एस टू क्या हो गया, तो जीरो। यही आपका आंसर हो गया। देखो तो कौन सा है, माइनस टू वन और zero, minus two one, minus two one और जीरो, ये option number A. Okay, next करते हैं क्वेश्चन। ये देखिए बच्चों आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी हमारा 2019 के JEE MAINS में पूछा हुआ है। क्वेश्चन है the maximum value of in cubic metre of right circular cone having slant height 3 metre. बोल रहा है कि एक राइट सर्कुलर कोन है जिसका सेलेंट हाइट अगर 3 मीटर है तो उसका मैक्सिमम वैल्यू क्या हो जाएगा। ठीक है, सिंपल क्वेश्चन है। देखिए अगर आप राइट सर्कुलर कोन बनाते हैं, ऐसे बना लीजिए राइट सर्कुलर कोन, ठीक है, ये देखिए हमने बना लिया ऐसे राइट सर्कुलर कोन, और ये आपका हो जाएगा रेडियस और ये आपका हो जाएगा हाइट इसका। ये हम एच मान लिए, ये हम आर मान लिए, सेलेंट हाइट एल है और ये एल कितना दिया है 3 मीटर। तो इसका मैक्सिमम वैल्यू बताना है राइट सर्कुलर की जब मैक्सिमम वैल्यू क्या हो जाएगा, एल एच आर में क्या रिलेशन होगा, एल स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा H square plus R square, क्योंकि यहाँ पर ये राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है। ओके, एल कितना दिया है थ्री स्क्वायर, थ्री दिया हुआ है, तो H square plus R square ये हो जाएगा nine H square plus R square, ये रिलेशन हो गया। मतलब H square plus R square equal to nine. अगर हम एच स्क्वायर निकालेंगे तो कितना हो जाएगा नाइन माइनस आर स्क्वायर। अब इसका वॉल्यूम, क्योंकि वॉल्यूम हमें मैक्सिमम बताना है, तो वॉल्यूम क्या होता है, वॉल्यूम ऑफ ए कोन मतलब भी बराबर होता है one upon three pi R square H, pi R square H. अब आर स्क्वायर को एच के फॉर्म में लिख दो, तो यहाँ से हम आर स्क्वायर लिख लेते हैं। देखो आर स्क्वायर कितना हो जाएगा, तो नाइन माइनस एच स्क्वायर, यहाँ देखो रख दो वैल्यू, तो भी बराबर होगा one upon three pi nine minus H square into H हो गया। चलो मल्टीप्लाई कर दो, तो वन ये हो जाएगा pi upon three Nine h minus h cube. अब इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, हमारा वॉल्यूम किसका फंक्शन हो गया, ये वॉल्यूम हमारा एच का फंक्शन हो गया, ठीक है। वॉल्यूम हमारा किसका फंक्शन हो गया, एच का फंक्शन हो गया। तो वॉल्यूम को हम डिफ्रेंशिएट कर देते हैं, तो लिख लो ये वॉल्यूम हमारा एच का फंक्शन हो गया, pi upon three nine h minus h cube. अब इसको हम डिफ्रेंशिएट करेंगे किसके रिस्पेक्ट में, तो एच के रिस्पेक्ट में, मतलब हाइट के रिस्पेक्ट में। पाई अपॉन थ्री बाहर हो जाएगा, चाहे एक बार ऐसे लिख लो, d upon d h pi upon three nine h minus h cube. चलिए कितना आ जाएगा, तो पाई अपॉन थ्री ये nine minus three h square आ जाएगा। ओके, अब बोल रहा है कि MAXIMA MINIMA किस, ठीक है ना, हमें मैक्सिमम वैल्यू निकालना है, तो किस हाइट पर, हाइट वेरी करेगा यहाँ पर हाइट, क्योंकि हम वॉल्यूम को हाइट के फंक्शन में निकाल लिए, तो हाइट अगर हमारा बढ़ेगा, ठीक है, तो वॉल्यूम अलग होगा। देखो सबका वॉल्यूम अलग होगा ऐसे ऐसे, ठीक है, बढ़ेगा घटेगा तो हाइट। तो क्या करेंगे अब इसमें पुट करेंगे क्या, d v upon d h कितना हो गया जीरो, किस हाइट पर मैक्सिमम है वो एच तो निकालें, तो pi upon three nine minus three h square equal to zero, तो कितना आ जाएगा nine minus three h square equal to zero, तो यहाँ से कितना आया एच स्क्वायर इक्वल टू कितना हो जाएगा हमारा नाइन अपॉन थ्री मतलब थ्री, तो एच बराबर कितना हो गया प्लस माइनस रूट थ्री। अब प्लस माइनस रूट थ्री में क्या लेंगे, देखो प्लस माइनस थ्री में एच बराबर हो गया रूट थ्री, एच हमारा माइनस रूट थ्री नहीं होगा क्योंकि हाइट कभी निगेटिव नहीं होता है। क्यों? क्योंकि हाइट कभी निगेटिव नहीं होता है। ओके, तो एच की वैल्यू हमें कितनी मिल गई रूट थ्री। अब पूछ रहा है कि MAXIMA निकालने के लिए, मैक्सिमम वैल्यू निकालने के लिए, इसका मतलब h equal to root three पर ही मैक्सिमम होगा क्योंकि एक ही पॉइंट मिला, ठीक है ना। H equal to root three पर ही ये पूरा डेरिवेटिव क्या आ गया, जीरो आ गया, मतलब h equal to root three पर मैक्सिमम वैल्यू मिलेगा, ठीक है। तो क्या, तो वॉल्यूम निकाल लेते हैं मैक्सिमम वॉल्यूम। तो हमारा वॉल्यूम कितना है, तो वॉल्यूम निकालने के लिए क्या निकालना पड़ेगा, वॉल्यूम हमें निकालना है, तो वॉल्यूम का फॉर्मूला था पाई आर स्क्वायर एच, तो एच तो आ गया, तो पहले फिर हमें आर स्क्वायर निकालना पड़ेगा। ओके, तो देखो यहाँ से ये R square equal to nine minus h square है, तो एच बराबर रूट थ्री है, तो आर स्क्वायर कितना हो जाएगा नाइन माइनस रूट थ्री का स्क्वायर, तो नाइन माइनस थ्री तो कितना हो गया सिक्स, आर स्क्वायर हो गया सिक्स। अब रख लेते हैं वैल्यू, तो वॉल्यूम कितना हो जाएगा One upon three pi r square h. तो वन अपॉन थ्री पाई ये सिक्स रूट थ्री कितना आ जाएगा हमारा, two root three pi metre cube. ये हुआ मैक्सिमम वैल्यू। तो हमारा मैक्सिमम वॉल्यूम कितना हो गया, तो टू रूट थ्री पाई यही metre cube. Two root three pi दिया है ऑप्शन में, देखो two root three pi option number C हो गया। ओके बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। ये देखो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी क्वेश्चन हमारा 2019 का ही है। क्वेश्चन है a water tank has the shape of an inverted right circular cone. मतलब एक वाटर टैंक जो है राइट सर्कुलर कोन का इन्वर्टेड शेप में है, मतलब इस तरह से वाटर टैंक हमारा इस तरह से है। देखिए ये वाटर टैंक हो गया आपका इस तरह से, इस तरह से आपका वाटर टैंक है। उसके बाद बोल रहा है कि हुज, जिसका whose semi vertical angle is tan inverse one upon two, इसका सेमी वर्टिकल एंगल होगा, जैसे ये देखिए यही हुआ ना सेमी वर्टिकल एंगल, ये थीटा ये है और ये आपका आर हो गया, ये आपका हाइट हो गया। तो ये आपका दिया है सेमी वर्टिकल एंगल, मतलब ये थीटा बराबर कितना दिया है, tan inverse one upon two दिया है। तो यहाँ से tan theta कितना हो जाएगा, वन अपॉन टू। ओके, आगे देखो, तो आगे क्या बोल रहा है कि water is poured into it at a constant rate, constant range, range नहीं कांस्टेंट रेट होगा, of five centimetre cubic per minute. Okay, तो the rate in metre per minute at which the level of a water is rising at the instant when the depth of a water is tank is 10 meter. मतलब हमें बताना, अब इसमें हम क्या कर रहे हैं, पानी भर रहे हैं। ये टैंक है हमारा, ये क्या है हमारा टैंक है, इसमें हम पानी भर रहे हैं। पानी किस रेट से भर रहे हो, तो पानी जो है इस रेट से भर रहे हो। देखो ये फाइव क्यूबिक मीटर पर मिनट के रेट से भर रहे हो पानी। तो इसका माने इस पानी का टंकी का लेवल उठेगा, ये राइजिंग होगा। तो किस रेट से ये राइजिंग हो रहा है लेवल, जब इसका डेप्थ, वाटर का डेप्थ जो है कितना है, टेन मीटर है। एच कितना है, when the depth of a water in the tank ten में, मतलब बोल रहा है कि टैंक में वाटर का डेप्थ कितना है, टेन मीटर है टैंक में।
ओके, मतलब कि एच बराबर हम रख लेंगे टेन। अब ये देखो tan theta दिया हुआ है, उसके बाद हमें वॉल्यूम दिया है d V upon D T कितना है जी, वो फाइव मीटर क्यूब पर मिनट दिया है। मतलब पानी इसमें भर रहे हैं तो ये वॉल्यूम ही ना दिया है d V upon D T, इस रेट से ये पानी बढ़ रहा है, मतलब वॉल्यूम इंक्रीज कर रहा है। पानी जैसे डालोगे इसमें पानी आ रहा है, पानी, इसका मतलब कि इसकी लेवल बढ़ेगी, मतलब वॉल्यूम बढ़ रही है, इस टैंक का वॉल्यूम बढ़ रहा है। तो वॉल्यूम किस रेट से बढ़ रहा है, इस रेट से। जितना पानी आ रहा है उतना इसमें पानी स्टोर हो रहा है, इसका मतलब वॉल्यूम आपकी बढ़ रही है, मतलब इस पानी का लेवल बढ़ रहा है, मतलब वॉल्यूम बता रहा है। ओके, और दूसरी बात एच कितना दिया है, टेन मीटर। अब चलिए निकाल लेते हैं, हमें निकालना है क्या, D H upon D T, मतलब कि पानी जब भर रहा है तो उसकी हाइट कैसे इंक्रीज कर रहा है, हाइट का लेवल कैसे इंक्रीज कर रहा है, ये क्वेश्चन में हमें पूछ रहा है। ओके, तो देखो हमें पहले इसका रेडियस निकालना होगा या रेडियस हाइट के टर्म में निकालना होगा, तो कहाँ से निकाल लेंगे, यहाँ से। देखो ये थीटा हुआ, अब देखो यहाँ से यह ऐसे बन गया, ये सॉरी ये हमारा इस तरह से बन गया है, ये इस तरह से, ये आपका थीटा है, ये आपका एच है, ये आपका आर है। देखो यहाँ पर, तो यहाँ से tan theta बराबर कितना हो जाएगा, तो आर अपॉन एच, और tan theta हमारा क्या दिया हुआ है, वन अपॉन टू, तो हम लिख सकते हैं ये हो गया वन अपॉन टू के बराबर। तो यहाँ से आर बराबर कितना हो जाएगा, एच अपॉन टू, are निकल गया। चलिए अब कर लेते हैं वॉल्यूम क्या होता है, यहीं पर कर लेते हैं। वॉल्यूम तो भी बराबर होता है one upon three pi r square h, तो ये क्या हो जाएगा one upon three pi r का वैल्यू हो गया एच अपॉन थ्री का स्क्वायर, ये एच। ओके, थ्री नहीं टू ना, कितना हो गया पाई अपॉन थ्री, और ये हो गया हमारा h cube upon four. Okay, अब हम निकाल लेते हैं, वॉल्यूम तो आ गया हमारा pi h cube upon twelve आ गया। अब d V upon D T निकालते हैं, वॉल्यूम तो आ गया, चलिए यहाँ से, तो वॉल्यूम हमारा क्या आ गया pi h cube upon twelve. अब हमें निकालना है d V upon D T, मतलब वॉल्यूम इंक्रीज कर रहा है जो दिया हुआ है। तो चलो देखो d V upon D T कितना हो जाएगा, ये हो गया ये pi h cube upon twelve मतलब एच, ये पाई अपॉन ट्वेल्व कांस्टेंट है, बाहर निकल गया। एच क्यूब पहले किससे होगा, एच से, तो कितना हो जाएगा थ्री एच स्क्वायर और फिर आ गया d h upon d t, ये कैंसिल हो गया तो फोर, मतलब हमारा d v upon d t कितना आ गया, तो एच स्क्वायर अपॉन फोर और ये पाई है और d h upon d t रख लेते हैं। D v upon d t कितना है फाइव, ये हो गया पाई अपॉन फोर और एच की वैल्यू कितनी दी है हमें, एच की वैल्यू टेन है, एच की वैल्यू टेन मीटर दिया हुआ है, रख लेते हैं। ओके, तो ये हो गया हमारा टेन का स्क्वायर और d h upon d t, h बराबर कितना है टेन मीटर। चलिए निकाल लेते हैं, ये सॉल्व करो तो हो गया हमारा कितना बीस पच्चीस पंचों का बीस पाई और ये सौ का सौ नहीं टेन का ना स्क्वायर जी, ओह ये टेन का स्क्वायर मतलब हंड्रेड और d h upon d t, तो हमारा कितना हो गया ये कैंसिल, चलो ऐसे कर लो d h upon d t कितना हो जाएगा तो ट्वेंटी अपॉन ये आ गया, कितना हो गया वन अपॉन पाई, तो ये हमारा आंसर हो गया one upon pi metre per minute. तो d h upon d t मतलब हाइट हमारा इंक्रीज कर रहा है, मतलब वाटर का लेवल जो है, पानी इसमें हम भरेंगे, पानी जब भरेगा इस रेट से पानी जब भरोगे तो ये इसकी वॉल्यूम, वाटर की वॉल्यूम भी इंक्रीज कर रहा है और हाइट किस रेट से इंक्रीज कर रहा है, इस रेट से, किस रेट से, इस रेट से per minute, minute one upon five pi metre per minute, ये आपका आंसर होगा। तो हमारा देखो है वन अपॉन, देखो option number B. Okay, next question करते हैं। ये देखिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी हमारा 2019 का ही पूछा हुआ है। क्वेश्चन है the height of a circular cylinder of maximum volume inscribed in a sphere of a radius three. बोल रहा है क्या कि हमें राइट सर्कुलर सिलेंडर का हाइट बताना है जब उसका वॉल्यूम क्या हो, मैक्सिमम हो और वो स्फीयर के अंदर हो। स्फीयर में inscribed in a sphere of a radius three metre. Three यहाँ पर मीटर क्या दिया, मीटर सेंटीमीटर नहीं दिया है तो थ्री यूनिट लेके चलते हैं। थ्री यूनिट रेडियस का एक स्फीयर दिया है, उसके अंदर हमें राइट सर्कुलर सिलेंडर है। अब उसका वॉल्यूम मैक्सिमम होगा किस हाइट पर, यही पूछ रहा है।
तो हम एक स्फीयर ले लिए थ्री, ठीक है, इसका रेडियस, इसी के अंदर क्या है जी, एक राइट सर्कुलर सिलेंडर है। देखो इस तरह से हमारा एक राइट सर्कुलर सिलेंडर है आपका, इस तरह से, ओके, स्फीयर के। अब इसकी वॉल्यूम मैक्सिमम होगी तो इसका हाइट क्या होगा यही बताना है हमें, ओके। तो चलिए इसका हाइट हम एच ले लिए और ये सेंटर है तो ये आपका रेडियस हो गया, तो मालूम है ये रेडियस are है, ओके। चलो, और ये रेडियस हमारा आर है। आगे देखिए, तो आगे हम क्या करते हैं, ये इसको ऐसे मिला लेते हैं और यहाँ से ऐसे एंगल कितना बना, एंगल देख लेते हैं। मान लीजिए कि ये एंगल हम थीटा ले लिए, क्या ले लिए, थीटा। ये तो आपका सेंटर है इसका। तो देखो, तो अगर ये आर है तो इसको मिलाओगे तो यहाँ से देखो ये भी आर हो जाएगा। तो देखो एक राइट सर्कुलर बन गया, ये देखो क्या बन गया इस तरह से। ये देखो, ये ध्यान से देखो, ये देखिए, ये ऐसे, ये ऐसे और यहाँ से ये ऐसे। तो ये हो गया हमारा टू are, ये आपका थीटा, ये आपका एच, और इसको हम मान लेते हैं, कुछ मान लेते हैं, इसको हम ए मान लेते हैं, ठीक है। मतलब कि ये हमारा जो क्या बोलते हैं, राइट सर्कुलर हमारा सिलेंडर है, उसका बेस, राइट सर्कुलर सिलेंडर का बेस का ये सेंटर है और उसका ये रेडी, उसका ये डायमीटर, अगर मान लो कि उसका रेडियस मान लो, तो अगर ये ए हो गया और टोटल कितना हो गया, टू ए हो जाएगा। कितना हो जाएगा, टू ए। तो ये कितना हो जाएगा, टू ए अगर बात करेंगे, और नहीं तो पूरा मान लो ए, तो चलो हम ए ही मान लेते हैं पूरा, हम पूरा यहाँ से जैसे इसको ए बी सी डी, तो हम ले लिए ए बी और ये सी लिया गया, ओके। तो एच बराबर यहाँ पर कितना हो जाएगा, तो एच बराबर हो जाएगा टू आर साइन थीटा, ठीक है, और ए बराबर हो जाएगा टू आर कॉस थीटा, इसका ए और एच निकाल लिए, ओके। तो अब हमें बताना है कि ये जो राइट सर्कुलर हमारा सिलेंडर है इसका वॉल्यूम मैक्सिमम होगा, तो इसका वॉल्यूम बराबर क्या होगा, इसका वॉल्यूम तो होगा, तो वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर मतलब सिलेंडर, सिलेंडर क्या, कितना हो जाएगा पाई आर स्क्वायर एच। तो पाई आर स्क्वायर, तो पाई आर स्क्वायर एच, यहाँ पर आर क्या है, ए है, यहाँ पर आर क्या है, ए है, मतलब ए सॉरी डायमीटर है। तो ऐसे करते हैं कि आर वन लिख लेते हैं, pi r square r one, ठीक है। और यहाँ देखो आर वन कितना हो जाएगा, A upon two, R one हमारा कितना हो जाएगा, ए, क्योंकि ए बी जो है, अब ध्यान से देखो इस फिगर में, ए बी जो है राइट सर्कुलर का बेस का डायमीटर है, तो आर वन हमारा हो जाएगा ए अपॉन टू। इस तो समझ में आ रहा है, तो ये पाई हो जाएगा two r cos theta upon two का स्क्वायर, और ये हो जाएगा टू are sine theta. चलो अब करते हैं, कितना आ जाएगा ये, ये हमारा टू से टू ख़त्म, pi r square cos square theta, और ये हो जाएगा हमारा टू are है और into two r sine theta, कितना आ गया टू पाई आर क्यू और हमारा cos square theta sine theta. अब ये वॉल्यूम आ गया, वॉल्यूम हमारा मैक्सिमम हो जाएगा two pi r cube cos square theta sine theta. अब वॉल्यूम किस पर डिपेंड करेगा, थीटा पर। किस पर करेगा, थीटा पर। क्यों? क्योंकि स्मॉल are तो हमारा स्फीयर का है, ये स्मॉल are तो क्या है, स्फीयर का रेडियस है, और स्फीयर का रेडियस तो कांस्टेंट है, वो तो फिक्स है। स्फीयर का रेडियस तो हमारा कांस्टेंट है, तो फिक्स है, तो थीटा डिपेंड करेगा। क्यों? क्योंकि सिलेंडर का हाइट, अगर ये सिलेंडर है, सिलेंडर का हाइट अगर हम बढ़ाएंगे घटाएंगे तो थीटा चेंज करेगा। ओके, इसको हम किससे डिफ्रेंशिएट करेंगे, डी थीटा से। तो देखो two pi r cube constant है, बाहर कर दिए, d upon d theta cos square theta और साइन थीटा को डिफ्रेंशिएट करेंगे। चलिए डिफ्रेंशिएशन देखते हैं कितना आता है इसका। ओके, तो हमारा कितना आ गया अगर हम डिफ्रेंशिएट किए तो टू पाई आर क्यू, देखो यू और इंटू we का यूज़ करते हैं। तो चलिए कॉस स्क्वायर थीटा को छोड़ दिए, साइन थीटा का हो गया हमारा, फिर cos theta plus sine theta को हमने छोड़ दिया, कॉस स्क्वायर को क्या करेंगे तो कितना आ जाएगा टू कॉस थीटा, फिर कॉस को करेंगे तो कितना आ जाएगा माइनस, यहाँ पर माइनस लिख दो, ये माइनस साइन थीटा, ये आ गया हमारा। थोड़ा इसको और सिंप्लीफाई करें, टू पाई आर क्यू, ये हो गया कॉस क्यू थीटा, अब माइनस हो गया two cos theta sine square theta. कुछ कॉमन हो जाएगा, हाँ कॉमन हो जाएगा कितना टू पाई आर क्यू, इसमें से कॉमन तो वो भी नहीं होगा, नहीं होगा, चलो चलो इतना ही छोड़ देते हैं। हाँ कॉस कॉमन ले सकते हैं हम, लेकिन छोड़ो, अब इसको जीरो के बराबर करो, put d v upon d theta zero, क्योंकि हमें मैक्सिमम मिनिमम निकालना है तो two pi r cube cos cube theta minus two cos theta sine square theta equal to zero. Okay, तो अब इसको हम करते हैं, देखते हैं कितना आता है। ये करोगे ये कितना आ जाएगा, कॉस कॉमन लिए, कॉस कॉमन लिए तो कितना आ जाएगा यहाँ पर, कॉस अगर हम ये कॉमन लिए तो cos square theta minus two sine square theta equal to zero आया। ओके, तो यहाँ से हमें मिला क्या, हम्म, तो यहाँ से cos theta equal to zero मिल गया, तो थीटा आपका जीरो आ जाएगा, तो जीरो तो होगा नहीं, तो एक हो गया हमारा cos theta equal to zero और दूसरा आया cos square theta minus two sine square theta equal to zero. तो यहाँ से देखो cos square theta equal to two sine square theta, तो यहाँ से आया कॉस स्क्वायर थीटा हमारा और साइन स्क्वायर थीटा बराबर टू, तो ये हो गया हमारा टेन स्क्वायर थीटा बराबर टू, तो हम टेन थीटा बराबर रूट टू, नहीं नहीं रूट टू नहीं, टू नहीं होगा, एक मिनट एक मिनट, नहीं ये तो कॉट हो जाएगा, साइन स्क्वायर थीटा इसको चेंज कर दो तो वन अपॉन टू। अब यहाँ से हमारा आया tan square theta one upon two, तो यहाँ से देखो टेन थीटा आ गया one upon root two, cos theta तो टेन थीटा बराबर हमारा आ गया वन अपॉन रूट टू। अब इस पर हमें मैक्सिमम वैल्यू हो जाएगा, मिल जाएगा, ठीक है। ये तो हमारा जीरो हो गया, तो टेन थीटा हमारा टेन थीटा पर कितना आ गया रूट अपॉन टू, ठीक है। या डायरेक्ट पूरे को जीरो करके भी कर सकते हो। तो ये वैल्यू मिला हमें tan theta equal to one upon root two पर, ठीक है। अब यहाँ पर रखोगे, अगर ये देखो थीटा इक्वल टू जीरो रखेंगे तो थीटा इक्वल टू जीरो पर थीटा हमारे कितना आ जाएगा पाई अपॉन टू, तो पाई अपॉन टू पर होगा तो रेडियस हमारा कैसा हो जाएगा, ये तो सीधा हो जाएगा ना, तो नहीं मैक्सिमम मिलेगा। थीटा हमारा किसमें बिलोंग करना चाहिए, थीटा हमारा जीरो से लेके और पाई अपॉन टू के बीच में बिलोंग करना चाहिए, ठीक है। तो ये तो होगा ही नहीं, ये तो नहीं होगा, ये होगा।
चलिए अब निकाल लेते हैं, एच निकाल लेते हैं। इसी पर हमें tan theta पर ही हमें मैक्सिमम मिलेगा क्योंकि एक ही हमें क्रिटिकल पॉइंट मिला, ठीक है। तो चलो हाइट क्या था, तो tan theta equal to one upon height हमारा क्या, मैक्सिमम हाइट देखना है, हाइट बराबर कितना है, two R sine theta, two R sine theta, R बराबर थ्री है। अब साइन थीटा निकालो, तो देखो यहाँ से साइन थीटा निकाल लेते हैं, तो हम यहाँ से क्लियर हो गया कि at theta equal to one upon root two, ठीक है, थीटा इक्वल मैंने tan theta equal to one upon root two पर हमारा मैक्सिमम वैल्यू मिलेगा, ठीक है। आगे तो हाइट निकाल लेते हैं, तो हाइट बराबर कितना है जी, तो टू are sine theta है, आर की वैल्यू कितनी दी है थ्री। अब साइन थीटा का वैल्यू निकालो यहाँ से, देखो यहाँ से निकालेंगे tan theta बराबर हो गया one upon root two, tan theta बराबर कितना वन अपॉन रूट टू, तो राइट एंगल ट्रायंगल ऐसे ड्रॉ कर लो, ओके, ये हो गया थीटा। तो ये होता है क्या परपेंडिकुलर बाई बेस, ये होता है पी अपॉन बी, तो वन अपॉन रूट टू, तो एच कितना आ जाएगा, एच हो जाएगा हमारा अंडर रूट वन का स्क्वायर और रूट टू का स्क्वायर, तो रूट टू का स्क्वायर तो कितना हो जाएगा टू, अब प्लस ये हो गया वन का स्क्वायर वन प्लस टू हो गया हमारा रूट थ्री, तो यहाँ से साइन थीटा बराबर कितना हो जाएगा, अब साइन थीटा बराबर हो जाएगा वन अपॉन रूट थ्री, निकल गया, तो यहाँ पर रखो वन अपॉन रूट थ्री, कितना आ जाएगा यहाँ पर, रेशनलाइज करेंगे ये six root three root three root three, six root three upon three cancel, तो two root three, two root three, यही आंसर आएगा। ये आर क्या वैल्यू थ्री क्यों रखे हैं, क्योंकि आर दिया है, स्फीयर का रेडियस are कितना है थ्री मीटर, क्वेश्चन में दिया हुआ है, तो एच इक्वल टू इस पर मैक्सिमम वॉल्यूम मिलेगा, ठीक है ना, H equal to two upon root three पर हमारा मैक्सिमम वॉल्यूम मिलेगा। कहाँ गया, ऑप्शन में है, देखो ऑप्शन नंबर ए। ओके बच्चों।